भारती अंत्रिक्ष अनुसंधान संगठन याने इस्रो के प्रमोख डॉक्टर एस सोमनाथ ने कहा लोग पूछते हैं कि इंसानों को अंत्रिक्ष में भीजने की क्या सरुवरत है धर्ती है तो सही जगह रहने के लिए फिर अंत्रिक्ष यात्राय क्यों इसका बड़ा ही शांदा जबाब वेदेवे इस्रो चीफ सोमनाथ ने कहा कि दानासौर की तरह एक दिल इंसान भी धर्ती से खत्म हो जाएगा इसके लिए या तो वो खुछ जिम्रदार होगा या प्रकुती या फिर अंत्रिक्ष से आने वाले एस्रोइड इस्रो चीफ ने तो रहने वाले है नहीं डाइनासौर मारे गाए क्योंकि वो पुठ्यमार नहीं थे इंसान है इसके बावजूद इंसानों के जिन्दगी धर्ती पर बेहत सीमित है अगर इंसानों ने नई जखा रहने के लिए नहीं चुनी तो एक नए एक दिन धर्ती खर्म होगी साथे इंसान भी हो जाएंगे अंटार्क्टिका पर दुनिया भर के सेंटर्स है भारत के भी तीन सेंटर्स है जरूरत क्या थी क्योंकि अगर हम भविश्य में कुछ खास रखो और शेत्रु में अपना कदम नहीं रखेंगे तो हमें वहां से बाहर कर दिया चाएगा अगर चंद गण्यान सिर्फिक नया प्रयास है अजादी के अमरित महुतसर पर हम ये हूमन स्पेस लाइट एक्सपो शुरू कर रहे हैं सौ साल होने पर हम अंत्रिक्षी अपना स्पेस स्टेशन बना चुके होंगे सिर्फ गण्यान तक नहीं रुकेंगे हम चाते हैं कि जब दुनिया के बड़े स्पेस मिशन में बड़े देश शामिल हो तब भारत का एक या दो एस्ट्रोनौट उस टीम का हिसा हो हमें अंत्रिक्षी बड़ी कोच में शामिल किया जाए सोबनात ने कहा कि भारत ने चंद्रयान एक मंगल्यान समेथ कई ऐसे मिशन किरीद दिये हैं जिसने ये स्थापित कर दिया कि हमारा देश हमारे वग्यानिक हमारे लोग और हमारा इस रोध दुनिया के किसी भी देश को टकर दे सकते हैं लेकिन हमारे लिए सबसे इसले हम उन्हें ऐसे मौसम क्रिशी आपदा नविकेशन संचार जैसे सुवधाय दे रहे हैं हमारी अगली पीडिया दूसरे ग्रह ही नहीं सौर मंडल और उसके बाहर एक्सो प्लानेट तक जाएंगी